Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 4 February और 4 February से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs हम यहां पर कवर करने वाले हैं, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे। आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और वो आप लोगों को मिलेगा टेलीग्राम पर। आप जो इन क्वेश्चंस की मैं डिटेल्स बताता हूं वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वो आप लोगों को मेरे instagram पेज पर मिल जाएगी। बस आपको instagram पर सर्च करना होगा All India Students Community. हर छोटी से छोटी डिटेल जो मैं यहां पर बताऊंगा आपको instagram पर भी मिल जाएगी, आप उसको पढ़ सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज के हमारे इस Current Affairs के सेशन को। और पहला क्वेश्चन है, इस साल चौरी चौरा कांड की घटना के कितने वर्ष पूरे हो चुके हैं? और या फिर ये क्वेश्चन को इस तरीके से भी बोला जा, जा सकता है कि चौरी चौरा कांड का कौन सा वर्ष इस बार मनाया जा रहा है। तो हमारा इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सो, सोवा। तो अभी इसके निन्यानवे वर्ष पूरे हो चुके हैं। आज 4 February को इसके निन्यानवे वर्ष पूरे हो गए और सोवा वर्ष जो है इस साल सेलिब्रेट किया जाएगा। एक तरीके से सेंटेनरी ईयर, शताब्दी वर्ष मनाया जाएगा चौरी चौरा कांड का। इसको मनाने का जो फैसला किया है वो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किया गया है और इसका उद्घाटन करेंगे आज हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। इसका उद्घाटन करेंगे, उत्तर प्रदेश में इसको सेलिब्रेट किया जाएगा। अब जैसा कि मैंने बताया 1922 में एक घटना हुई थी गोरखपुर जिले में, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में, चोरी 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 चो, चोरा जगह पर। यहां पर क्या हुआ था, गुस्साई भीड़ ने एक थाने में आग लगा दी थी, जिसकी वजह से 22 लोगों, जो 22 पुलिसकर्मी थे उनकी जिंदा जलकर ही मौत हो गई थी। तो हमारी आजादी का जो मतलब एक तरीके से आजादी के लिए उन संघर्षों में से यह भी एक बड़ा संघर्ष माना जाता है। और इसके बाद जो महात्मा गांधी थे उन्होंने अपना नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस भी ले लिया था। तो इसी को सेलिब्रेट किया जाएगा, इसी को हुई मनाने वाली है भारतीय सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार, क्योंकि इस साल से इसका सोवा शताब्दी वर्ष स्टार्ट हो चुका है। इसके उपलक्ष्य में आज एक डाक टिकट भी जारी किया जाएगा। तो हमारा इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा निन्यानवे वर्ष पूरे हो चुके हैं और सोवा शताब्दी वर्ष इसका स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि यह घटना 1922 में गोरखपुर जिले में हुई थी। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aero India International Air Show की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? Which city is hosting the Aero India International Air Show? And the correct answer will be Bangalore. तो अभी Aero India International Air Show की जो मेजबानी कर रहा है वो बेंगलुरु कर रहा है। यह एशिया का सबसे बड़ा एरो शो है आप देख सकते हैं इमेज के अंदर, जहां पर अलग अलग देश अपने यहां की चीजों को, अपने यहां के जो एयरप्लेन्स हैं, जेट्स हैं, उनको शो कर रहे हैं। भारत भी अपना मेक इन इंडिया के तहत यहां पर शो कर रहा है और बहुत सारे दो देश जो हैं वो चाहते हैं भारत इनसे खरीदे, लेकिन भारत ने इस बार खुद का ऐसा परचम लहराया है कि भारत को बाहर से शायद खरीदने की जरूरत ना पड़े। तो तेरहवां एडिशन एरो इंडिया का हुआ, ये तीन फरवरी को स्टार्ट हुआ बेंगलुरु में। और बेंगलुरु में भी अगर आपसे पूछा जाए कहां पर, तो येलहांका येलहांका एयरफोर्स स्टेशन है बेंगलुरु के अंदर, वहां पर इस शो की मेजबानी की जा रही है बेंगलुरु द्वारा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल पक्षियों की जनगणना पहली बार किस राज्य में की गई? Which state did the census of water birds for the first time? तो पहली बार पश्चिम बंगाल के अंदर जो जल पक्षी होते हैं, जो जल के आसपास रहते हैं, जल के अंदर रहते हैं, उनकी जनगणना की गई है। कहां पर? पश्चिम बंगाल के अंदर। अब पहली बार हुई है, क्या क्या हुआ है इस जनगणना के अंदर अगर ये बात है तो पश्चिम बंगाल के वन विभाग ने 12 जनवरी से 2 फरवरी के बीच जो पक्षी एक तरीके से जल के आसपास रहते हैं या फिर आप बोल सकते हैं जल पक्षी, उनकी जनगणना की है 12 फरवरी से 2 फरवरी के बीच में। और सुंदरबन में पहली बार काले गले वाले सारस को भी देखा गया। कहां पर? सुंदरबन में। अब बात पश्चिम बंगाल की है तो पश्चिम बंगाल के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहां के सीएम की, तो यहां के सीएम कौन है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। पश्चिम बंगाल की सीएम कौन है? अभी आपको पता होगा विधानसभा के चुनाव भी पश्चिम बंगाल में होने वाले हैं। अगर मैं गवर्नर की बात करता हूं तो गवर्नर है जगदीप धनखड़। पंजाब पश्चिम बंगाल के अंदर जो टोटल जिले हैं उनकी संख्या तेईस है। लोकसभा की सीटें यहां से बयालीस है, राज्यसभा की सीटें सोलह है। और अगर बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से तेरहवें स्थान पर आता है और जनसंख्या की दृष्टि से पश्चिम बंगाल चौथे स्थान पर आता है। यहां की कैपिटल जो है वो कलकत्ता है और कलकत्ता जो है ये हुगली नदी के किनारे स्थित है। भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन इसी नदी पर चलाई गई थी। यूको बैंक का हेडक्वार्टर आपको कलकत्ता में मिलेगा। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कलकत्ता में है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का हेडक्वार्टर भी आप लोगों को कलकत्ता में मिलेगा। माइग्रेंट्स वर्कर के लिए एग्जिट ऐप यहां पर लॉन्च किया गया था। बंजर भूमि को उपजाऊ बनाने के लिए मातृ स्मृति योजना। कोलकाता जो पोर्ट है उसका नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर दिया गया था। और टीबी की जांच एक तरीके से जो कोविड 19 से ठीक हो रहे थे उन लोगों की टीबी की जांच करने वाला राज्य पश्चिम बंगाल था। पथश्री योजना यहां पर शुरू हुई। सबुज सारथी योजना के लिए world summit information society prize जीता था पश्चिम बंगाल ने। किसके लिए? सबुज सारथी योजना के लिए world summit information society prize 2020, ये वर्ल्ड जो है वेस्ट बंगाल ने ही जीता था। और सब्जी उत्पादन में टॉप पर रहा था पश्चिम बंगाल। तो ये सारी जानकारी थी पश्चिम बंगाल से। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, यहां पर देखिए नीचे एक लाइक का बटन होगा, दबा दीजिए। लास्ट तक आप भूल जाएंगे, एक बार लाइक जरूर करें। वीडियो के अंदर जो मैं क्वेश्चन पूछता हूं उनका जवाब जरूर दिया करें और आपको ये वीडियो लगता कैसा है जरूर बताया करें। अगला क्वेश्चन है, माल्टा के उच्चायुक्त के तौर पर किसको नियुक्त किया गया है? Who who was appointed as the high commissioner of Malta and the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा संगीता बहादुर। आप इमेज के अंदर देख पा रहे होंगे, ये है संगीता बहादुर, जो कि एक तरीके से अगर पूछा जाए अभी तक बेलारूस की राजदूत थी। बेलारूस में भारत की, बेलारूस में भारत की तरफ से ये एक तरीके से एम्बेसडर थी और अभी इनको ही माल्टा में उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। इनकी एक किताब भी है जाल और बेताल करके, इनकी एक किताब है जाल और विक्रम बेताल कुछ समथिंग करके, आप इमेज के अंदर देख भी पा रहे होंगे, ये इनकी बुक है, इन्होंने ही लिखा था। अब बात माल्टा की करते हैं तो माल्टा की जो कैपिटल है वो वैलेटा है और यहाँ की करेंसी यूरो है। Valletta, V A double L E T A, Valletta जो है यहाँ की कैपिटल है माल्टा की, और करेंसी है यहाँ की यूरो। अगर बात करें संगीता बहादुर के बारे में, 1987 का, 1987 बैच की आईएफएस अधिकारी हैं, इंडियन फॉरेन सर्विसेज की अधिकारी है संगीता बहादुर। यहां पर आप दूसरा ऑप्शन देख रहे हैं गौरव सरावगी, ये कौन है? अभी हाल ही में इनको मोतीलाल ओसवाल के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। किसको? गौरव सरावगी को। अनीस शाह के बारे में बात करें तो अनीस शाह महिंद्रा फाइनेंस के अध्यक्ष बन गए हैं अनीस शाह, और इन्होंने रिप्लेस किया धनंजय मुगले को, अनीस शाह। अभिषेक यादव की बात करते हैं, अभिषेक यादव जो है ये ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के पहले उप महासचिव बन गए हैं, डायरेक्टर जनरल सेक्रेटरी किसके? Abhishek Yadav, all India football federation के। ठीक है, आप लोगों को इन क्वेश्चंस की डिटेल्स जो है, ऑप्शंस की डिटेल भी मेरे जो है उस एक तरीके से उस पोस्ट के अंदर मिल जाएगा, और वो पोस्ट आपको मिलेगा instagram पर। बस आपको क्या करना है, instagram पर all India students community search करिएगा, वहां पर मैं पोस्ट कर दूंगा सारी डिटेल्स, आप वहां पर पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक क्या रही? What was India's rank in democracy index 2020 and the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा तिरपनवीं। तो डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में भारत का रैंक रहा है तिरपनवा, जिसमें टॉप पर रहा नॉर्वे और दूसरे नंबर पर रहा है आइसलैंड और तीसरे नंबर पर रहा है स्वीडन। भारत की रैंक इस बार रही तिरपनवीं। 2019 के अंदर भारत का रैंक था इक्यावनवा। भारत इस बार दो स्थान नीचे गिर गया है और डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत पहुंच गया है तिरपनवें नंबर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? When was world cancer day recently celebrated and the correct answer will be 4 February, यानी कि आज ही पूरे विश्व के अंदर मनाया जा रहा है विश्व कैंसर दिवस। हर साल लोगों को कैंसर के प्रति जागरूक करने के लिए 4 February को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। अगर बात करें इस बार मनाए गए विश्व कैंसर दिवस का थीम क्या था, तो इसका थीम था I am and I will. ये था इस बार मनाए गए विश्व कैंसर दिवस का थीम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व वेटलैंड दिवस कब मनाया गया? When was world wetland day Recently celebrated and the correct answer will be, तो अभी हाल ही में विश्व वेटलैंड दिवस जो है मनाया गया 2 February को। कब मनाया गया? 2 February को मनाया गया विश्व वेटलैंड दिवस। क्यों मनाया जाता है 2 February को, और ये कौन सा मतलब एक तरीके से इसका स्थापना दिवस मनाया गया, 50वां स्थापना दिवस इस बार मनाया जा रहा है वेटलैंड डे का, ठीक है, क्योंकि इसका 1971 में ईरान के रामसर में एक कन्वेंशन हुआ था जिसमें वेटलैंड्स को बचाने के लिए उनका संरक्षण करने की बात रखी गई थी और उसी वजह से हर साल उसको मनाया जाने लगा। क्यों मनाया जाता है? वेटलैंड्स क्या होते हैं? जहां पर पौधे और जीव दोनों का दोनों भारी मात्रा में मिलते हैं उसको वेटलैंड्स बोलते हैं, आर्द्र भूमि हिंदी में बोल देते हैं। भारत के अंदर टोटल जो वेटलैंड्स हैं वो 42 है और अभी 42वां वेटलैंड कौन सा बना था? सोकार। तो सोकार ये कि लद्दाख में है और ये 42वां, तो भारत के अंदर अभी जो टोटल नंबर ऑफ वेटलैंड्स है उनकी संख्या 42 है। कितनी है? 42। और इस बार मनाए गए जो है विश्व वेटलैंड दिवस का थीम क्या रहा, ये इंपॉर्टेंट है, इसका विषय क्या रहा 2021 का, वो रहा वेटलैंड्स एंड वाटर। क्या रहा? वेटलैंड्स एंड वाटर 2021 में मनाए गए विश्व वेटलैंड दिवस का theme wetlands and water. Next question है, एशियन ऑनलाइन शूटिंग हुआ था अभी, ये चैंपियनशिप हुआ, इसमें भारत जो है टॉप पर रहा है। भारत जो है जो मेडल टैली है उसमें टॉप पर रहा। 24 में से 11 शूटर्स ने इसमें मेडल जीते, जिसमें से भारत 4 गोल्ड के साथ टॉप पर रहा है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy किसने जीती है? Who has won the Syed Mushtaq Ali T twenty trophy? And the correct answer will be Tamil Nadu. तो अभी हाल ही में तमिलनाडु ने जीत ली है Syed Mushtaq Ali T twenty trophy. बात तमिलनाडु की है तो तमिलनाडु के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। जैसे तमिलनाडु की कैपिटल आपको मिलेगी चेन्नई। अच्छा, चेन्नई के अंदर मैंने आपको बहुत बार बताया किसका हेडक्वार्टर है, कमेंट करके बताएं चेन्नई के अंदर किसका हेडक्वार्टर है, कमेंट करके बता सकते हैं। यहाँ के सीएम और गवर्नर का नाम कमेंट करिएगा, देखते हैं कितने लोग सही जवाब देंगे। सीएम कौन है तमिलनाडु के, गवर्नर कौन है? तमिलनाडु की इरोड हल्दी को जीआई टैग मिला था। सीएम ई के पलानीस्वामी है। आपको मीनाक्षी मंदिर मिलेगा मदुरई में, यह तमिलनाडु के अंदर स्थित है। यहाँ 38 जिले हैं और अभी 38वां जिला बना था तमिलनाडु का मयिलादुथुराई। ठीक है, भारत का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट ये तमिलनाडु के अंदर बनाया जा रहा है, कहां पर? कुलशेखर पट्टिनम में। भारत का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट, पहला आप लोगों को पता ही होगा श्रीहरिकोटा है आंध्र प्रदेश के अंदर। बाजार कर्ज में टॉप पर रहा था, मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में टॉप पर था। और अभी आपको याद होगा रूपा गुरुनाथ तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन की अध्यक्ष हैं और भारत में किसी भी राज्य की पहली महिला क्रिकेट अध्यक्ष बनी थी वो थी रूपा गुरुनाथ, तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन की। अभी आपको बात करें तमिलनाडु की एक महिला है जिसका नाम है एम वीर लक्ष्मी, ये पहली बार एंबुलेंस ड्राइवर बनी भारत में। तमिलनाडु की बात करें, अभी यहाँ के नए मुख्य न्यायाधीश बने थे संजीव बनर्जी। हाईएस्ट पीक है यहाँ का डोडा बेटा। लोकसभा की टोटल सीटें उनतालीस, राज्यसभा की टोटल सीटें अट्ठारह। एरिया के अकॉर्डिंग ये आता है दसवें स्थान पर और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग ये आता है आप लोगों का छठे स्थान पर। अगर हम बात करें यहाँ के तमिलनाडु के अभी नए मुख्य सचिव कौन बन गए, आज का सवाल क्वेश्चन ऑफ द डे, ये मैंने आपको दो दिन पहले कराया था। तमिलनाडु के नए मुख्य सचिव कौन बन गए हैं, कमेंट करके बताइएगा। अभी आपको याद होगा पद्म पुरस्कार दिए गए 26 जनवरी को, टोटल कितने लोगों को दिए गए? ये दिए गए 119 लोगों को, और उसी में से एक नाम है बा एसपी बाल सुब्रमण्यम का। एसपी बाल सुब्रमण्यम जो कि तमिलनाडु से हैं और इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। 119 पद्म पुरस्कार दिए गए, जिसमें से पद्म भूषण 10 लोगों को मिला, पद्म विभूषण 7 लोगों को दिया गया, और वहीं पर अगर हम बात करें पद्मश्री की, तो पद्मश्री जो है ये 102 लोगों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना भी जो है तमिलनाडु के अंदर शुरू हुआ था और देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन पार्क यह भी तमिलनाडु के अंदर खोला गया। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 में टॉप पर रहा था तमिलनाडु और उसने बेस्ट स्टेट का दर्जा जीता था राष्ट्रीय जल पुरस्कार के तहत। तो दोस्तों ये सारी जानकारी थी आज के हमारे इस करंट अफेयर सेशन से। आप लोगों को ये करंट अफेयर सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करके जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनका जवाब दें, और हां लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ वीडियो को और शेयर करें। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल का नाम है हमारा All India Students Community. जाइए, आज का पीडीएफ वहां पर मिल जाएगा। डिटेल्स में पढ़ने के लिए आपको पोस्ट मिल जाएगा इंस्टाग्राम पर। इंस्टाग्राम पर जाना है, All India Students Community search करना है, वहां पर आप डिटेल्स में ये सारी चीजें पढ़ सकते हैं जो डिटेल मैंने आज इन क्वेश्चंस के साथ बताई है। और हां, अब आपको पता है करना क्या है, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, जो क्वेश्चन पूछे जवाब दो, बाकी सारे मामला ठीक है। Thank you, love you all, bye bye, take care, ध्यान रखिए, खुश रहिए, और वीडियो कैसा लगा बताइएगा जरूर।